दिकुर रख्मतुल्लाहिवबरकातुहू वेलकम बैक आप्टर लॉंग टाइम जो है हम मिल गए फिर से चले शुकर अल्लाह का तो बेटा क्लास एट्थ के लिए वीडियो लेक्चर होगा और अल्रेडी हमने एक चाप्टर उठाया था जिसका नाम है रीचिंग दे एज आप अडोली संस बेटा उस चाप्टर में हमने बहुत यानि के टॉपिक्स कंपलीट किये थे और एक टॉपिक आया था हमारे पास एंडोक्राइन सिस्टम या जिससे हम बोलते हैं एंडोक्राइन ओलोजी और एंडोक्राइन सिस्टम या एंडोक्राइन ओलोजी जो है बेटा वहाँ पे हमने सबसे पहले देखा था एंडोक्राइन सिस्टम होता क्या है उसकी लोकेशन देखी थी और एंडोक्राइन सिस्टम में कौन-कौन सा पार्ट होता है यानि कि कौन-कौन सा औरगन एंडोक्राइन सिस्टम का है बेटा वो भी हमने देखा था अब देखिए यहां पे अब आज का जो टॉपिक है वो है बेटा कि हार्मून इस आप एंडोक्राइन सिस्टम topic उका रहा है hormones up endocrine system मैंने आपको बताया था एक बारी बेटा endocrine system में हमें सबसे पहले देखना है कहां पिल होता है ठीक है location already I have discussed that thing with you people और दूसरी चीज़ जो हमें endocrine system में जो बेटा देख नहीं होती है वो यह है कि endocrine system के जो organs है ठीक है उन organs से कौन-कौन सा hormone निकलता है उन hormones को जाने की कोशिश का दे होती है ठीक है और अब देखिए आज जो है हम वही देखेंगे कि endocrine system जो है बेटा उसके जो organs है उन organs से कौन-कौन सा hormone निकलता है आज हम यहाँ पे वही देखेंगे और लास्ट पे हम देखिएंगे उन hormones का function क्या होता है और बेटा अब हम यहाँ पे start करते हैं तो topic क्या बोल रहा है hormones आप endocrine glands endocrine glands जो है बेटा उनके hormones कौन-कौन से हैं सबसे पहले जब मैंने endocrine system उठाया था उस वक्त बेटा मैंने आपको बताया था हमारी body में बहुत सारे organs होते हैं endocrine glands होते हैं ठीक है एक मैंने बात की थी एक के बारे में मैंने बात की थी वो है बेटा hypothalamus hypo t h a l a m u s hypothalamus gland ठीक है बेटा hypothalamus gland देखे hypothalamus gland जो है बेटा यहां पर थोड़ा आपको यह मुश्किल लगेगा but be relaxed ठीक है न मुश्किल इसको मत बनाईए इससे मुखबत कीजिए और यह आपको जो है न गले से लगाएगा अब देखे hypothalamus gland जो है यह हमारी body में एक endocrine gland होता है मैंने आपको location बताई थी जो brain होता है बेटा जो हमारा दिमाग होता है दिमाग के नीचे से यहां पर मैं थोड़ा सा बना सकता हूँ इदर रखे अगर यह मैं brain बना लेता हूँ देखे बेटा यह है brain ठीक अब देखे ब्रेन के नीचे से यहां पर होता hypothalamus gland इतना बड़ा तो नहीं होता है आपको दिखाने के लिए मैंने इतना बड़ा बनाया यह जो blue color से मैंने बनाया गटा यह है hypothalamus gland अब देखे कोशुश कीज़े समझने की देखे बेटा hypothalamus gland जो है यह भी मैंने आपको एक बाही बताया था इससे 9 different types of hormones निकलते हैं कितने? 9 different यानि कि 9 अलग-अलग करसम के hormones निकलते हैं ठीक है? 9 different types of hormones are released by this hypothalamus gland which is present below our brain ठीक है? चलिए इदर रखे यह क्या है? hypothalamus gland देखे बेटा कौन-कौन सा hormones इससे निकलता है? इससे बेटा 9 different types of hormones निकलते हैं मैं अब पहले example समझे दुनिया में लग-बग 7 billion people हैं यानि कि इनसान humans 7 billion देखे बेटा अगर हम इन इनसानों की तरफ देखेंगे यह दो ही किसम के हैं है ना दो ही types के या तो male या तो female जब मैं क्लास में यह बात बताता हूं दुनिया में दो ही किसम के इनसान है या तो male या female और फिर बच्चे क्या बोलता है? आप जैसे नावकार फिर बोलता है सर वो जो middle man होता है वो क्या होता है? 12 तकि बटा तो या तो male होते हैं या तो female होते हैं दो ही टू types आप यानि के humans are present in this universe among 7 billion 7 billion में दो ही वो होते हैं या तो male या तो female इसी तरह अगर 9 different types of hormones निकलते हैं hypothalamus gland से देखे बेटा यहाँ पे अगर 9 different types of hormones निकलते हैं 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 ठीके ना 9 different types आप देखे बट यह दो कसम के होते हैं 7 billion इंसान दुनिया में हैं मगर दो ही कसम के males और females इसी तरह hypothalamus gland से 9 types of hormones निकलते हैं बट वो दो ही कसम के होते हैं या तो बेटा वो होते हैं male और female नहीं या तो वो होते हैं releasing hormone releasing hormone ठीक है या बेटा वो होते हैं inhibitory hormone I-N-H-I-B-I-T-O-R-Y inhibitory hormone बड़ा interesting है endokrinology बहुत प्यारी है इदर रखे देखे बेटा 9 types of hormones निकलते हैं बट दो ही कसम के होते हैं या releasing hormone या inhibitory hormone इसका मतलब अगर यहां पे 9 कसम के हार्मोन निकलते हैं उन मेंसे कुछ releasing hormone होंगे और कुछ inhibitory hormone होंगे इदर रखे बेटा छोड़िए अभी इसको आईसे ही रखे मैं आपको समझाता हूँ कहां पे क्या यह काम करते हैं देखे दूसरा जो बेटा gland हमारे पास होता है सबसे पहले इसकी target side हम देखेंगे target side इदर रखे बेटा target side क्या मतलब target side देखे target side मैंने आपको आर्लेडी बताया है जब हार्मून निकलता है हाइपोथैलमस से निकला किसी भी gland से अगर हार्मून निकलता है पिचुटेरी gland से हार्मून निकला हाइपोथैलमस gland से हार्मून निकला किसी भी gland से जब हार्मून निकलता है जहां से हार्मून निकलता है उसको हम secretion site बोलते हैं क्या बोलते हैं? secretion site निकलने वाली जगा secretion site और बेटा हार्मोन को जहां पहुँचना होता है जहां पे उसको काम करना होता है उस जगा को हम बोलते हैं target site इसका मतलब अगर यहां पे hypothalamus gland के अंदर हार्मोन बनता है तो हार्मोन की secretion site कौन सी है? hypothalamus gland क्योंकि यह hypothalamus gland के अंदर बनता है हाँ अगर यह हार्मोन अब वहां से निकलता है इसको finally कहां पहुचना हैं हार्मोन को उस जगा को हम बोलते हैं target site तो target site मैं बोल सकता हूँ यह वो जगा होती हैं जहां पे finally finally एक हार्मोन को पहुचना होता है देखिए बेटा जब इससे हार्मोन hypothalamus gland से निकलता है अब वो हार्मोन कहां पर effect करते हैं कहां उनको जाना होता है उनकी target site कहां पर होती है बेटा हमेशा याद रखे जब भी hypothalamus gland से हार्मोन निकलता है वो जाता है pituitary gland के पास किसके पास pituitary gland मैं यहाँ पे बना सकता हूँ बिड़ा यह इधर रिखे यह है pituitary gland नीचे से तो जब भी hypothalamus gland से और हो निकला बिटा वो कहा जाएगा pituitary gland के पास इसका मतला कि hypothalamus gland से जितने भी और हो निकलते हैं उनकी target side जो है वो होती है pituitary gland pituitary gland कलिये चलिए आगे जाते हैं देखे इन हार्मूल्स का काम मैं बताऊंगा इधर रिखे बिटा दूसरा जो हमारे पास जो endocrine gland होता है दूसरा जो हमारे पास endocrine जो gland हमारे पास होता है वो होता है बिटा पहले hypothalamus दूसरा है pituitary gland ठीक है बिटा मास्टर एंडोक्राई भी बोल सकते है मास्टर एंडोक्राई भी बोल सकते है ठीक है पेड़ा, hyperphysis cerebride भी बोल सकते हैं, master endocrine gland भी बोल सकते हैं, पेड़ा इधर रिखे, इससे बहुत सारे hormones निकलते हैं, master endocrine gland इसको इसलिए बोलते हैं, क्योंकि इससे, यानि कि बहुत multiple, यानि कि बहुत types of hormones इससे निकलते हैं, इस pituitary gland से, उतने hormones किसी और gland से नहीं न से निकलता है ठीक है चलिए इधर रखे बिटा अब मसला यहां पर यह है पिचुटेरी ग्लैंड जो है लोकेशन मैंने बताई है इसकी लोकेशन हाइपो थैलमस ग्लैंड के नीचे से होती है हाँ अब कौन-कौन सा हार्मून इससे निकलता है बिटा याल रखे पहला जो इस सिटुमयलेटिंग हार्मून थैरोलेटिंग हार्मून ठिए इच व र-o-i-ड थैरोलोिण सिटुमयलेटिंग हार्मून याल कि Healthyму मैं एतिए आइच जिसको थैराइड शिट्वूलेटिंग हार्मून कको हम शॉट में टी एज़ाइच गोलते से थे काहां चलिए जिसको थ प्रोलेक्टिन हार्मोन, इसको बेटा, पी एच बोलते हैं, ठीक है, प्रोलेक्टिन हार्मोन, चलिए बेटा, जो नेक्स्ट वारा हार्मोन, किससे निकलता है, पिच्चुटेरी ग्लैंड से, वो बेरा फीनेल्स में निकलता है, फीनेल्स में वो निकलता है, उसको हम बोलते Follicle Stomulating Hormones Follicle Stomulating Hormones देखिए बेटा इसी Follicle Stomulating Hormones को हम FSH बोलते है FSH Follicle Stomulating Hormones ठीक है बेटा यादर रिखे यह फीमेल यस में निकलता है मेल्स में नहीं निकलता है Next बेटा जो पिचुटेरी ग्लैंड से हमून ¿निकलता है? वो है Intercetitial Cell Stimulating Hormoon, बड़े बड़े नाम है बड़ा, Intercetitial Cell Stimulating Hormoon, देखे बड़ा, इसकी जो short form है, वो है ICSH, यह Males में निकलता है, ठीक है ना बड़ा, किन में निकलता है, Males में निकलता है, और जो बड़ा, एकोर हामून जो इससे निकलता है, पिचुटेरी ग्लैंड से, वो है Oxytocin, Oxy Toci Oxytocin, ठीक है ना, यह भी बड़ा, Oxytocin जो है, यह ज्यादा तर उस वक्त निकलता है Females में, जब Pregnancy का वक्त होता है, ठीक है, यह इसको हम Child Birth हामून भी बोलते हैं, या Birth हा हामून बोलते हैं, क्योंकि यह जनम लेने में बहुत मदद देता है Oxytocin, बारहाल बेटा, मैंने यहाँ पे, दो ग्लैंड के बारे में डिस्क्स किया, Hypothalamus Glynd, 9 टाइपस अफ हार्मून निकलते हैं, और वो दो ही कसम के होते हैं, 9 कसम के हार्मून निकलते हैं, मगर वो लो उनकी यहाँ होता है, या तो releasing हार्मून होंगे, या inhibition होता है, या बेटा, मैं आपको ऐसे समझा सकता हूं, जो 9 कसम के हार्मून होते हैं, कुछ उनमें हार्मून होता है, कुछ उनमें inhibitory हार्मून होता है, आगे हम देखे हिए क्या होता है। और जब भी Hypothalamus Glynds हार इसको हम hypophysis cerebrae भी बोलते हैं, master endocrine gland भी बोलते हैं, जो pituitary gland होता है, इसी के ही नाम है, अब देखिए इसे बहुत सारे हार्मून निकलते हैं, तो मैंने कुछ हार्मून का जिकर यहां पर किया है, याद रखिए, खाली pituitary gland इतने हार्मून नहीं निकलते हैं, इसे बहुत मैंने कुछ important hormones को यहां पर discuss किया, क्योंकि यह class 8 के लिए है, चलिए, तो पहला जो हार्मून है, वह है growth हार्मून जिसे हम GH बोलते हैं, चलिए, तो दूसरा हार्मून, पिष्टोरी gland से कौन सा निकलता है, थाइराइड से टुमूलेटिंग हार्मून, TSH, तीसरा, प्रोलेक्टिन हार्मून, चोथा, फॉलिकल स्टुमूलेटिंग हार्मून, FSH, next, इंटरसेटिशियल सेल स्टुमूलेटिंग हार्मून, ISH, next, and last, ऑक्सिटोसिन या बल्थ हा क्या होता है, यह जो hypothalamus gland है, देखे बेटा, आप function देखे, यह हार्मून मैंने आपको बता है, function देखे, क्या होता है, यह जो hypothalamus gland से जो बेटा, हार्मून निकलता है, releasing hormone, क्या नहीं हार्मून, याद रखे, जब भी hypothalamus gland से निकलता है, releasing hormone, वो जाता है किस के पास, pituitary gland के के पास. पिचुटेरी ग्लाइड को बोलता है. असर में stores जो होता है, हामून का जो स्टोर होता है जहापे बहुत सारे हामूनs होते है नवो बेड़ा पिचुटेरी ग्लाइड है. सारे endokrione Gastic को नजर इसी पे होता है, पिच्टेरी gland को बोलता है, to release something, release करो, क्या करो release, देखिए बेटा, समझ जे कि कुश्च कीजे, hypothalia थोड़ा सा मुश्किल लग रहा है, ठीक है न, इधर रहे है, तो ये जो hypothalamus gland, फारिसमल यहाँ पे एक हार्मून आया, वो हार्मून जो है कि आप फालानी हार्मून निकालो, आप for example, prolactor हार्मून निकालो, आप follicle stimulating हार्मून निकालो, इसका मतलब है, तब-दख pituitary gland काम खुद नहीं करता है, तब-दख pituitary gland हार्मून नहीं निकालता है, जब-दख pituitary gland को message देता है hypothalamus gland ठीक है? clear? चले तो इसका मतलब pituitary gland को अगर ये hormones निकालना है, इन hormones को निकालने के लिए इसको feedback आना चाहिए इसको पीछे एक message आनी चाहिए इसको hypothalamus gland पहले बोलना चाहिए क्या आप निकालो हाभून तब जाकर निकालता है इसका मतलब pituitary gland जो है ये किस के control में है? hypothalamus के control में है ठीक है? चले देखे बेटा, तो ये जो pituitary gland होता है इससे हार्मून तब निकलता है ज़र hypothalamus gland होता है याद रखें, सर अब अगर हार्मून निकला, ठीक है अब उस हार्मून को रोकना है अब उस हार्मून को रोकना है अब हमें हमारी body को हार्मून नहीं चाहिए अब हार्मून को रोकना है कौन रोकेगा? इसका मतलब अगर pituitary gland से हार्मून निकला देखे, hypothalamus gland ने message बेजी releasing हार्मून बेजा वो गया pituitary gland के पास pituitary gland को क्या बोला? आप हार्मून निकालो तो pituitary gland ने हार्मून निकाला निकाला, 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 ठीके न? अब देखे बेटा अब मस्ता यहां पर यह आया हार्मून बहुत निकला वो हार्मून अपनी target side पे भी गया ठीके? चले आप देखें, आपको पता है क्या हुआ? अब उस हार्मून को निकलने से रोकना है अब उस हार्मून को निकलने से रोकना है कौन रोकेगा? आप यही hypothalamus gland यही hypothalamus gland अब बेटा मैसेज देगा अब हाईपोथालमस gland एक और किसम का हार्मून निकलता है जिसको बोलता है इन ही पिट्रे हार्मून इन ही पिट्रे हार्मून निकाले का कौन है इपोथायमस ग्लेंड वो किस के पास जाएगा पिचुटेरी ग्लेंड के पास बोलेगा पिचुटेरी ग्लेंड को ए पिचुटेरी ग्लेंड साहर आपने ज अब नहीं निकलता है, इसका मतलर हार्मून पिश्ट्री ग्लाइन से तब निकलता है जब हाइपोथालमस ग्लाइन रिलीजिंग हार्मून निकलता है हार्मून पिश्ट्री ग्लाइन से तब रुक जाता है निकलने से रुक जाता है जब पिचो हाइपोथालोमस ग्लाय 누ус के है ना ना थो हाइपोथालोमस ग्लाय। तो यही जो पिचो थो ग्लायन है बिटा यह किसके बिच़टरूमस ग्लाय के बिचो हम बोलते हैं till सृटरोमाला पिचोटे करें지는 हार्माइप solid and निखाले लिए कुलियोगा अगर inhibitory hormone है को thermos gland से आया, तो pituitary gland inhibit करेगा, रोक लेगा, अब नहीं निकालेगा, क्लिया बेड़ा, चलिए, अब मसला है pituitary gland, आपको बता है परसू वो जो इर्फांग खान वो जो film star थे ठीके ना, वो जब उनकी death हुई, तो आपको बता है उनको मसला क्या था, असल में उनको यही, यानि कि इसी में problem थी, पिचुटेरी gland यानि कि pathogenesis थी उनको, यानि कि इसी में उनको problem थी, यानि कि इनका cancer इसमें था pituitary gland में, जिसके वज़े हार्मून प्रॉपली काम नहीं करते थे, में metabolic activity बॉडी में नहीं होती, जिसके वज़े सुनके death हुई थी, चले बिटा, पिचुटेरी gland जो है, अब ये वाला है, अब इससे हार्मून निकलते हैं, अब कौन सा हार्मून निकलेगा, वही हार्मून निकलेगा, जिस हार्मून यहां से निकलेगा, जो हार्मून बोल याद रखे बिटा, अब हमें ये नहीं देखना है, पीछे मैसे जाई, फिर यहां नहीं, अब आप यहां फोक्स कीजे, पिचुटेरी gland से ये सारे हार्मून निकलते हैं, अगर पिचुटेरी gland से ग्रवूथ हार्मून निकला, जी एच, बिटा, ग्रवूथ हार्मून जा बिटा, वो हार्मून जाता है, इधर के एक में, वो हार्मून जाता है, यहां ब्लेड में, ठीके ना बिटा, किसके अंदर गया, ब्लेड में, ब्लेड भी आगए जाता है, और हार्मून भी आगए आगए जाता है, तो हार्मून को ट्रांस्पोर्ट ब्लेड करता है, जब हमारी long wounds होते हैं बिड़ा इनके पास पूछेगा है growth hormone और long wound उसको बोलेगा कौन बोलेगा ये बोलेगा पिछुटेरी gland ये जो long wound उसको बोलेगा कौन सा hormone growth hormone बोलेगा क्या long हो जाओ लंबी हो जाओ इसका मतला कि growth hormone पिछुटेरी gland से निकलता है जो हमारी body को growth कराता है ठीक है बिड़ा चले next ये जो thyroid stimulating hormone देखे बिटा पिछले वाला lecture याद कीजिए मैं आपको बताया था हमारी neck region में गरदन में एक thyroid gland होता है इसे ठीक न हमाई thyroid gland होता है देखे बिटा तो thyroid stimulating hormone pituitary gland से TSH thyroid stimulating hormone निकलता है वो जाता है blood में गैरा blood में और blood में जाने के बाद वो thyroid stimulating hormone जाता है thyroid gland के पास जो आईसे होता है ठीक है न तो thyroid stimulating hormone आया यह गया किस के पास thyroid के पास thyroid को बोलता है आप hormone बनाओ क्या बनाओ आप hormone बनाओ ठीक है बिटा चले तो इसका मतला thyroid stimulating hormone pituitary gland से निकलता है और वो जाता है thyroid gland बस डार्गे साइड के बाद बस फिर आगे क्या करते हो आगे देखेंगे फिर आप यह तैया रखेंगे next prolactin hormone देखे बिटा यह जो pituitary gland होता है pituitary gland से एक और कसम का hormone निकलता है prolactin hormone जब निकला वो blood में जाता है फिर जाता है females में जो breastis होती है ठीक है न बिटा तो prolactin hormone pituitary gland से निकला blood में गया और prolactin hormone blood में चलता है चलता है फिर जाता है females की breastis के पास ठीक है न बिटा और breastis को क्या बोलता है कि आप मिलिक बना, क्या बना, मिलिक बना, चले बेटा, इसी तरह Follicle Stomulating Hormone, FSH, देखिए बेटा, फीमेल ही जो होती है, उनका जो रिप्रोडेक्टिव सिस्टम होता है, रिप्रोडेक्टिव सिस्टम में, ओरीज होती है, क्या होती है, यहाँ पर मैं बना लेता हूं, यहाँ फीमेल का, जो रिप्रोडेक्टिव सिस्टम होता है, फीमेल का रिप्रोडेक्ट सिस्टम आप भी बिड़ा देख सकते हैं क्लास एट के पे जमर 37 पे ठीक है ना इसकी डायग्रम है वहाँ पे तो वहाँ पे ऐसे दो राउंट सेट्रक्चर्स होते हैं जिने हम अवरीज बोलते हैं देखे बिड़ा जब यहां से पिचुटेरी ग्लेंट से फालीकल स्टुमलेटिंग हार्मोन निकला वह हार्मोन गया किस में FSH किस में गया confront तो FSH हार्मोन आता है पे बिड़ में वह जाता हैं किसके पास ओरीज बोलता है आप क्या बनाओ follicle बनाओ, मैं आपको ऐसे बता सकता हूँ कि जब FSH आया वो blood में जाता है, फिर जाता है और इसके पास, और इसको बोलता है आप female sex cell बनाओ, ठीक है ना, चले next, intercetitial cell stimulating heart hormone होता है, जो निकलता है pituitary gland से ICSH, ये जाता है बिटा blood में, males में होता है blood में जाता है, और blood में फिर कहां जाता है testis के पास जाता है, male का जो अरी product system होता है वहाँ पर ऐसे दो testis होता है, secretum में, इदा रखे तो क्या होता है, ICSH जब निकला, वो जाता है blood में, फिर जाता है कहां, testis के पास, males की testis के पास, और males की testis को बोलता है क्या बना मेल सेक्सेल बना तो मेल सेक्सेल कैसे बनती है याद रखे मेल सेक्सेल तब बनती है जब वहां से icsh आता है या interstitial cell stimulating hormone जो टेस्टीज तक आता है उस hormone को को लाता है blood लाता है कहां से? पिचुटेरी gland से clear? चले next oxytocin देखे बेटा तो पिचुटेरी ग्लैंड से oxytocin hormone निकलता है वो जाता है ब्लेड में और ब्लेड के बार फिर जाता है इस uterus में uterus के ओपर से रहता है यहां uterus के ओपर से और uterus को contract करता है इसा इसे compress करता है ताकि बच्चा जो अंदर होता है वो बाहर निकल जाए इसका मतला है इसलिए इसको हम क्या बहुते है बिटा बिटा यह दो ग्लैंड्स थे जो थोड़े से tough लग रहे थे आपको ठीक है ना hypothalamus gland और pituitary gland और next हम pineal gland, thyroid gland, parathyroid gland, thymus gland जो बाकी glands है उनके बार में हम आप इंशाला हम बात करेंगे